नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका परीक्षा चिंतन यूट्यूब चैनल में। फ्री में क्विज सॉल्व करने के लिए आप सभी लोग teligram channel GK GS के लिए परीक्षा चिंतन यूट्यूब आप टेलीग्राम पे सर्च करेंगे तो वहाँ पे आपको ये ग्रुप मिल जाएगा, तो वहाँ पे ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पे आपका UP triple S C exam से रिलेटेड, साथ ही साथ आपको कोई भी entrance exam, UP B.Ed entrance exam, GK GS जहाँ पे प्रश्न पूछे जाते हैं, इन सभी के लिए आप परीक्षा चिंतन यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ teligram channel को ज्वाइन कर लें। यहाँ पे डेली आपको क्विज जो है भेजे जा रहे हैं इस समय, और ग्रुप में ज्वाइन होके आप डेली क्विज को सॉल्व कर सकते हैं। और साथ ही साथ एग्रीकल्चर के लिए आप, और आप अगर एग्रीकल्चर कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जहाँ पे एग्रीकल्चर के सब्जेक्ट पूछे जाते हैं, उनके लिए भी study for all agriculture competitive exam का जो teligram channel है उसको ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे भी आपको डेली क्विज जो है स्टार्ट किए जा रहे हैं। क्विज की संख्या की जो है वो जल्द ही आप लोगों की बढ़ाई जाएगी। डेली कोशिश की जाएगी पचास पचास क्विज जो है आपको प्रोवाइड कराया जाए दोनों ग्रुप में। जीके जीएस वाले ग्रुप में आपका जो जीके जीएस का क्वेश्चन और एग्रीकल्चर के ग्रुप में एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो प्रश्न आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम में आने वाले टीजीटी पीजीटी एग्जाम हुआ और एग्रीकल्चर के आने वाली वैकेंसियाँ जो हैं वहाँ पे पूछे जाते हैं, उनके लिए जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन हो सकते हैं उनको, तो ये टेलीग्राम आप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। आप टेलीग्राम पे study for all agri competitive exam search करेंगे तो वहाँ पे आपको ग्रुप मिल जाएगा और ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। साथ ही साथ पीडीएफ आप प्राप्त करने के लिए यहाँ पे फाइल्स दिए गए हैं, तो यहाँ पे फाइल में जाके आप कोई भी पीडीएफ हुआ एग्रीकल्चर का वो सभी आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करते हैं महत्वपूर्ण एग्रीकल्चर के, जो कि आपकी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। तो हम लोग एग्रीकल्चर के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो कि जीके जीएस और आपके एग्रीकल्चर के कॉम्पिटेटिव एग्जाम हो या नॉन एग्रीकल्चर कॉम्पिटेटिव एग्जाम हो, वहाँ पे ये प्रश्न जो है आपके बार बार पूछे जाते हैं, उनसे संबंधित और उनकी व्याख्या सहित आपको इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे। तो पहला जो क्वेश्चन है इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित फसलों में से कौन सी फसल नम यानी ह्यूमिड खेती में उगाई जाती है, जहाँ पे नम होती है वहाँ पे ये फसलें उगाई जा सकती हैं। चार ऑप्शन है। पहला है गेहूँ, चना, मटर, बी है आलू, सरसों, अरवी, सी है चावल, जूट, गन्ना और डी है कपास, मक्का, ज्वार। तो किस फसल के लिए जो है ह्यूमिड यानी नम की अधिक मात्रा की आवश्यकता होती है? तो राइट आंसर जो है सी वाला ऑप्शन हो जाएगा, चावल, जू, चावल, जूट, गन्ना, इनके लिए जो है आपको नम ह्यूमिड खेती जो है उगाई जाती है। इसमें वर्षा की अधिकता होनी चाहिए। इस फसल के लिए जो पानी की आवश्यकता होती है, इनकी फसल मांग वो काफ़ी हाई होती है चावल, जूट, गन्ना की, इसलिए ये ह्यूमिड क्षेत्र जहाँ होते हैं, नम्र क्षेत्र होते हैं, वहाँ पे इनको उगाया जाता है। तो राइट आंसर सी वाला ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है, यहाँ पे कि ऐसे क्षेत्र जहाँ वर्षा की कमी हो तथा सिंचाई की सुविधा का भी अभाव हो तो किस प्रकार की खेती लाभदायक सिद्ध होगी? यानी जहाँ पे वर्षा की मात्रा काफ़ी कम होती है और वहाँ पे हम सिंचाई की उपलब्धता जो है वो भी कम है तो वहाँ पे आप कौन सी फसल जो है खेती की पद्धति जो है वो अपनाएंगे? एकल खेती, शुष्क खेती, झूमिंग खेती या सघन खेती? तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है शुष्क खेती जो है हम ड्राई फार्मिंग जो इसे हम बोलते हैं, ड्राइंग फार्मिंग जो है वो अपनाएंगे। और एक यहाँ पे झूमिंग खेती जो होती है वो एक स्थान से वहाँ पे उर्वरक समाप्त हो जाते हैं, उर्वरा शक्ति जो है भूमि की, तो दूसरे स्थान पे हम फसल को बोने लगते हैं। तो ये झूमिंग खेती होती है। शुष्क खेती में जहाँ पे सिंचाई की सुविधा कम हो या वर्षा जो है काफ़ी कम मात्रा में होती है, पचास सेंटीमीटर से भी कम होती है, वहाँ पे हम शुष्क खेती जो है वो करते हैं। इसके अंतर्गत जो होता है शुष्क खेती के अंतर्गत मेजर जो क्रॉप होते हैं गेहूं, ज्वार, बाजरा एवं दलहनी, ये सभी फसल हम जो है वहाँ पे ग्रो कर सकते हैं। ये सभी जो ड्राई फार्मिंग जो होता है वो मेजर जो होता है दक्षिणी भारत एवं पश्चिमी राजस्थान में जो है ये खेती की जाती है। राजस्थान में आप देखेंगे तो वहाँ पे बरसात की वर्षा की जो मात्रा होती है वो काफ़ी कम होती है वर्षा वहाँ पे, और सिंचाई की उपलब्धता काफ़ी कम है, इसलिए वहाँ पे ड्राई फार्मिंग जो है वो की जाती है। वहाँ पे बाजरा हुआ, सरसों, दलहन, ये सभी फसल जो है ज़्यादा मात्रा में उगाई जाती है। अगला जो क्वेश्चन है कि चाय की खेती किस प्रकार की खेती के उदाहरण, नम खेती, एकल खेती, शुष्क खेती, झूमिंग खेती। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है राइट आंसर हो जाएगा एकल खेती। एकल खेती उन क्षेत्रों में की जाती है जहाँ का वातावरण किसी फसल विशेष के लिए ही उपयुक्त होता है, और ये आपका महत्वपूर्ण हो जाता है कि ये चाय की खेती जो है वो कहाँ पे सर्वोत्तम उदाहरण है। तो असम जो है वहाँ पे सर्वाधिक मात्रा में चाय उत्पादन होता है भारत में, और पश्चिम बंगाल में भी चाय की खेती जो है वो काफ़ी अच्छी मात्रा में उत्पादन किया जाता है। तो असम जो है पहले नंबर पे है भारत में, ये भी आपके जीके के रूप में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये हो गया चाय की खेती किस प्रकार की है, यहाँ पे एकल खेती जो है चाय की की जाती है। नेक्स्ट जो है आपका पूछा जा रहा है कि रबड़, चाय, कहवा आदि खेती किस विधि से की जाती है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, झूमिंग विधि द्वारा, बी है रोपड़, सी है रैचिंग खेती एंड डी है सहकारी खेती। तो रबड़, चाय, कहवा की खेती जो है वो प्लांटेशन क्रॉप है। राइट आंसर जो है बी वाला ऑप्शन हो जाएगा, रोपड़ विधि के द्वारा जो है इनकी खेती जो है वो की जाती है, प्लांटेशन क्रॉप के द्वारा, मेथड के द्वारा किया जाता है। तो राइट आंसर बी वाला ऑप्शन हो जाएगा। रबड़, चाय, कहवा, नारियल, कपास आदि नकदी फसलों की खेती रोपड़ विधि से जो है की जाती है। इसमें बड़े पौधे लगा बड़े बड़े पौधे लगाकर खेती की जाती है या खेती विशेष कर जो है असम राज्य में की जाती है। तो ये भी आपको याद रखना है, पूछा जा सकता है जीके के क्वेश्चन के रूप में कि रोपड़ विधि से खेती जो है वो मेजर कहाँ पे की जाता किया जाता है, किस राज्य में, तो वो हो जाएगा आपका असम। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर पांचवा है कि भारत के राज्यों में उत्तर प्रदेश निम्नलिखित में से किन फसलों का अग्रणी उत्पादक है? गेहूँ, आलू, मूंगफली, गेहूँ, आलू, गन्ना, सी है आलू, गन्ना, कपास एंड डी है आलू, गन्ना, धान। तो राइट आंसर जो होगा, भारत में भारत के राज्यों में जो है उत्तर प्रदेश निम्नलिखित में से किसका अग्रणी उत्पादक राज्य है? तो गेहूँ, आलू, गन्ना, दूध, इन चारों के उत्पादन में जो है उत्तर प्रदेश फर्स्ट नंबर पे आता है। ऑल इंडिया में पहला रैंक जो है उत्तर प्रदेश का है। तो ये आपको याद रखना है कि आपके जी के जी एस के रूप में भी क्वेश्चन जो है करंट डाटा के रूप में भी फसल से रिलेटेड पूछ लिया जाता है। नॉन एग्रीकल्चर एग्जाम हो वहाँ पे भी इस तरीके से प्रश्न आते रहते हैं। तो अगला जो क्वेश्चन है कि भारत में सर्वाधिक काफ़ी उत्पादक राज्य कौन सा है? असम, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु। तो राइट आंसर सभी लोगों को मालूम होगा, कर्नाटक जो है वो भारत में काफ़ी उत्पादक करने वाला लीडिंग स्टेट है। इसका रैंक जो है इंडिया में पहला रैंक है। तो राइट आंसर जो है बी वाला ऑप्शन हो जाएगा। भारत में काफ़ी का सर्वाधिक उत्पादक राज्य जो है वो कर्नाटक है। काफ़ी उत्पादन में द्वितीय स्थान जो है वो किस राज्य का है? केरल का है। भारत में काफ़ी की दो प्रजातियों का उत्पादन जो है किया जाता है, कौन कौन सी हैं? अरेबिकी, अरेबिका और रोबस्टा। ये दो प्रजाति हैं जिनका उत्पादन भारत में काफ़ी का किया जाता है। तो ये भी आपको याद रखना है कौन कौन सी हैं, अरेबिका एवं रोबस्टा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि भारत में किस भारत में किस प्रदेश में सोयाबीन की खेती जो है वो सर्वाधिक होती है, सर्वाधिक क्षेत्रफल पे की जाती है? मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, पंजाब। तो राइट आंसर जो होगा यहाँ पे ए वाला ऑप्शन, मध्य प्रदेश में जो है भारत में सोयाबीन की खेती सर्वाधिक होती है क्षेत्रफल पर। तो राइट आंसर ए ऑप्शन हो जाएगा। सोयाबीन की खेती के सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला राज्य जो है मध्य प्रदेश है, जबकि दूसरा स्थान अगर हम देखें महाराष्ट्र की है और भारत का सोयाबीन रिसर्च सेंटर मध्य प्रदेश के इंदौर जिले में स्थित है। तो ये भी आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछा जा सकता है कि भारत का सोयाबीन रिसर्च सेंटर जो है वो कहाँ पे स्थित है, तो मध्य प्रदेश के इंदौर जिले में है। नेक्स्ट अगला जो क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में किस प्रकार की मिट्टी अधिकांशतः पाई जाती है? बलुई मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी, सी है लाल दोमट मिट्टी, लाल और काली मिट्टी। तो ये सभी लोगों को मालूम है, जलोढ़ मिट्टी, दोमट मिट्टी जिसे हम कहते हैं एलुवियल सॉइल, वो सर्वाधिक मात्रा में उत्तर प्रदेश में पाई जाती है। तो राइट आंसर जो है बी वाला ऑप्शन हो जाएगा। तो जलोढ़ मिट्टी को एलुवियल सॉइल के नाम से भी इंग्लिश में जानते हैं। ये आपका ऑप्शन में काफ़ी बार दे दिया जाता है, एलुवियल सॉइल और दोमट जलोढ़ मिट्टी। तो ये सभी जो हैं सर्वाधिक मात्रा में जो है उत्तर प्रदेश के मिट्टी जो होती है वो उनमें जलोढ़ मिट्टी की मात्रा जो है वो ज़्यादा पाई जाती है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि कुछ इनसे रिलेटेड जलोढ़ मृदा से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट हैं। यह जो क्षेत्र पाया जाता है वह गंगा यमुना नदियों द्वारा बहाकर लाए गए जलोढ़ निक्षेपों से निर्मित होता है। इस मिट्टी में जो है पोटास और चूना की बहुलता होती है। तो ये आपके एग्जाम में पूछा जाता है एग्रीकल्चर के अगर आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम दे रहे हैं तो वहाँ पर पूछा जाता है जलोढ़ मिट्टी में किस न्यूट्रिएंट की कमी होती है, कि उनका अधिकता होता है, ये सभी जो है आपके भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। तो मिट्टी में पोटास और चूना की बहुलता होती है तथा नाइट्रोजन, फास्फोरस, ह्यूमस की जो है वो कमी होती है। तो फास्फोरस की कमी और नाइट्रोजन की भी कमी होती है। यह मिट्टी उर्वरता की दृष्टि से अच्छी होती है। यह मिट्टी जो है धान, गेहूँ, दलहन, तिलहन सभी के लिए जो है उपयुक्त होती है। यहाँ पे आप कोई भी फसल जो है वो उगा सकते हैं। अगला जो प्रश्न है कि निम्नलिखित में से एक भारतीय कृषि की विशेषता जो है वो कौन सी नहीं है? प्रकृति पर अधिक निर्भरता एंड दूसरा जो दिया गया है कि उत्पादकता का निम्न स्तर, सी है फसलों की विविधता, डी है बड़े खेतों की प्रधानता। तो भारतीय कृषि की विशेषता जो है ये डी वाला ऑप्शन जो दिए गए हैं, बड़े खेतों की प्रधानता नहीं है। यहाँ पे लैंड जो क्षेत्रफल होता है खेती का वो बहुत ही कम है। स्मॉल मार्जिनल तीन तरीके से जो है यहाँ पे खेतों को डिवाइड किया जाता है। तो सबसे ज़्यादा जो है सीमांत खेती दो हेक्टेयर से कम के क्षेत्रफल जो है वो उत्तर भारत में जो है कृषि पाई जाती है। तो यहाँ पे बड़े खेतों की प्रधानता जो है वो भारतीय कृषि की विशेषता नहीं है। तो राइट आंसर जो है आपका डी वाला आंसर हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है कि भूमि के छोटे तथा बिखरे होने से उत्पन्न समस्या का समाधान कृषि के किस पद्धति को अपनाकर किया जा सकता है? संविदा कृषि, सहकारी कृषि, ई कृषि, रेचिंग कृषि। तो भूमि के छोटे तथा बिखरे होने की उत्पन्न समस्या का समाधान कृषि के जो है सहकारी कृषि के अंतर्गत अपनाकर आप दूरी समाधान जो है समस्या का वो कर सकते हैं। तो सहकारी कृषि खेती की इस प्रणाली में किसान परस्पर लाभ के उद्देश्य से स्वेच्छापूर्वक जो है अपनी भूमि, श्रम और पूंजी को जो है एकत्र करके सामूहिक रूप से खेती करते हैं। भूमि के उपविभाजन से जनित समस्याओं का समाधान इस कृषि पद्धति से जो है वो किया जा सकता है। अगला जो क्वेश्चन है कि केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान स्थित है मथुरा, हैदराबाद, लखनऊ, इज्जत नगर। तो राइट आंसर जो होगा ए वाला ऑप्शन हो जाएगा मथुरा। केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान जो है वो मथुरा में स्थित है। अगला जो क्वेश्चन है, जबकि केंद्रीय शुष्क भूमि अनुसंधान संस्थान जो है हैदराबाद में स्थित है, केंद्रीय आम शोध संस्थान लखनऊ में स्थित है, तो और केंद्रीय पक्षी अनुसंधान संस्थान जो है वो इज्जत नगर बरेली में स्थित है। तो यहाँ पे पूछा गया है कि केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान जो है वो मथुरा में है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि किस प्रकार की कृषि में जैविक उर्वरकों तथा कीटनाशकों को वरीयता दी जाती है? निर्वाह कृषि, एकल कृषि, रोपड़ कृषि, पारिस्थितिकी कृषि। तो राइट आंसर जो है डी वाला ऑप्शन हो जाएगा, पारिस्थितिकी कृषि के अंतर्गत जो है जैविक उर्वरकों तथा कीटनाशकों को जो है वरीयता दी जाती है। तो राइट आंसर डी वाला आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि भारत सरकार द्वारा किस वर्ष भारतीय किसान आयोग का गठन किया गया है? 2001, 2004, 2014, 2017। तो भारतीय कृषि किसान आयोग का गठन जो है वो 2004 में किया गया था। भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय किसान आयोग का गठन 18 नवंबर 2004 को किया गया। आयोग का गठन प्रो एम एस की अध्यक्षता में किया गया था। इस आयोग ने दिसंबर 2004 से अक्टूबर 2006 के बीच पाँच रिपोर्ट जो है वो प्रस्तुत किए थे। तो भारतीय किसान आयोग ये आपको याद रखना है, 18 नवंबर 2004 को इसका आयोग का गठन किया गया था। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश के किन जिलों में पटसन की खेती की जाती है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, देवरिया और गोरखपुर, सहारनपुर, हरदोई, मथुरा, अलीगढ़, इलाहाबाद और फतेहपुर। तो पटसन की खेती जो है उत्तर प्रदेश के देवरिया और गोरखपुर जिले में की जाता है, तो ऑप्शन ए वाला हो जाएगा। प्रदेश के तराई क्षेत्र तथा सरयू और घाघरा नदियों के दोआब में जूट पैदा की जाती है। जूट उत्पादक जिलों में बहराइच, महाराजगंज, देवरिया, गोंडा, सीतापुर, लखीमपुर खीरी, ये सभी जो हैं वो तराई क्षेत्र हैं उत्तर प्रदेश के, वहाँ पे जो है जूट की खेती की जाती है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? कानपुर, वाराणसी, लखनऊ, शिमला। तो वाराणसी में जो है इंडी I I V R, I V R, ये आपके दो जो है आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। तो भारतीय सब्जी अनुसंधान जो है इंडियन वेजिटेबल इंस्टीट्यूट वाराणसी में स्थित है। भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान जो है वो कहाँ पे है? वाराणसी में है। राइट आंसर बी वाला हो जाएगा। सातवीं पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत जो है वर्ष उन्नीस सौ बावन में वाराणसी में सब्जी अनुसंधान परियोजना निदेशालय के रूप में इसकी स्थापना की गई थी, जबकि अगस्त उन्नीस सौ निन्यानवे में इसे भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान के रूप में जो है मान्यता दे दी गई थी। अगला जो है ललित एक उन्नत किस्म है अमरूद की, तरह सभी को मालूम है अमरूद की वैरायटी है ललित और ये काफ़ी फेमस है। ललित अमरूद एक उन्नत किस्म है। अमरूद की अन्य किस्में जो हैं इलाहाबादी सफ़ेदा हुआ, मृदुला हुआ, लखनऊ उनचास हुआ, इलाहाबाद सुरखा हुआ, चित्तियार, श्वेता, अर्का अमूल्या, ये सभी जो हैं अमरूद गुआवा की जो है वैरायटी है। ये आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम में इतने जितने भी इसमें वैरायटी दी गई ये आपके सभी आ, कोई ना कोई कॉम्पिटेटिव एग्जाम हुआ वहाँ पे पूछे गए हैं एग्रीकल्चर के। तो इलाहाबादी सफ़ेदा गुआवा की वैरायटी है। अगला जो क्वेश्चन है कि देश का एकमात्र केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय कहाँ है? तो ये है मणिपुर में। राइट आंसर जो है सी वाला हो जाएगा। देश का एकमात्र केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय इम्फाल मणिपुर में स्थित है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बानवे में की गई थी। पूर्वोत्तर के छह राज्यों सिक्किम, त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मिजोरम, मणिपुर इसके कार्य क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में आंवले का सर्वाधिक उत्पादन होता है कहाँ पे? तो प्रतापगढ़ सभी लोगों को मालूम है, काफ़ी फेमस है ये प्रश्न आपके जीके जीएस यूपी पीसीएस के एग्जाम में भी पूछा जाता है। इसके अलावा जो है कहाँ पे और उत्पादन होता है, प्रतापगढ़ हो गया, रायबरेली, वाराणसी, जौनपुर, सुल्तानपुर, कानपुर, आगरा, मथुरा आदि में जो है आंवले की खेती की जाती है, लेकिन उनके उत्पादन में जो है प्रतापगढ़ प्रथम स्थान पे है। विश्व में आंवला उत्पादन में जो है भारत का प्रथम स्थान है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि उकठा रोग किन फसलों को प्रभावित करता है, तो ये अरहर का हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट अगला जो है कि भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कहाँ है, तो ये कानपुर में I I P R Indian Pulse Research Institute जो है उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में इसकी स्थापना की गई थी कानपुर में। तो राइट आंसर जो है डी वाला आंसर हो जाएगा कानपुर। अगला जो क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय बागवानी मिशन जो है वो कब प्रारंभ किए गए, वर्ष 2002 में, वर्ष 2003 में, सी है वर्ष 2004 में, एन डी है वर्ष 2006 में। तो राष्ट्रीय बागवानी मिशन जो है वर्ष 2006 में स्टार्ट किया गया था। अगला जो 2006 यानी दसवीं पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत जो है राष्ट्रीय बागवानी कार्यक्रम की शुरुआत की गई थी। तो ये कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे जो कि जीके जीएस के रूप में भी आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए, कोई सजेशन है तो वो भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।